Hello friends, welcome to the chef. चलिए आज हम बनाएँगे AFGHANI omelette. Afghani omelette बनाने के लिए हमने यहाँ पे फ्रेंड्स बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स का यूज़ किया है और बहुत ही टेस्टी ऑमलेट बनके तैयार हुआ था ये। फ्रेंड्स मैं चाहती हूँ आप इसे एक बार ज़रूर अपने किचन में ट्राई कीजिए, आप भी इस ऑमलेट का मज़ा एंजॉय कीजिए जो मैंने किया है। तो फ्रेंड्स चलिए देखते हैं यहाँ पे किस तरह बन के तैयार हुआ है ये AFGHANI OMLETTE. यहाँ पे हम एक कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल ले लेंगे और दो ही आलूओं को हम छोटा छोटा बारीक काट लेंगे और तेल में डाल देंगे। आलूओं में हमें पानी नहीं डालना है। ये जो आलूओं में जितना मॉइस्चर होता है उसी के मॉइस्चर से हमारे आलू गल जाएँगे। इसे ऐसे ही तेल में फ्राई करना है, आलू भी गल जाएँगे और आलू हमारे क्रिस्पी से भी हो जाएँगे। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमें अच्छे ऐसे क्रिस्पी क्रिस्पी से आलू चाहिए थे। अब हम दो मीडियम साइज़ की प्याज को भी बारीक काट के आलू में डाल देंगे। प्याज थोड़ी देर पकेगी, ट्रांसपेरेंट होने तक हम पकाएँगे। फिर हम इसके ऊपर टमाटर डाल देंगे, जो कि हमने तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, उन्हें भी बारीक काट लिया है। उन्हें भी हम आलूओं में डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे हम स्वाद अनुसार नमक ले लेंगे और हाफ टी स्पून हम ले लेंगे ब्लैक पेपर यानी काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। फ्रेंड्स इसमें अदर्स मिर्च नहीं डलती है, लेकिन मैंने यहाँ पे दो तीन हरी मिर्च का यूज़ किया है, आप चाहें तो आप भी कर सकते हैं। इसमें सिर्फ काली मिर्च का ही यूज़ होता है, पर क्योंकि अपन इसे अपने इंडिया में खा रहे हैं तो थोड़ा अपना टेस्ट, अपना तड़का डालना भी ज़रूरी है। तो चलिए इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और अब हम इसे अच्छे से फ्लेट कर देंगे और एक एक अंडे को फोड़ते जाएँगे और इस तरह से ऐसे डालते जाएँगे। देखिए देखिए फ्रेंड्स, एक एक करके ऐसे डालते जाएँगे। मैं यहाँ पे छः अंडों का यूज़ कर रही हूँ, आपको जितने अंडे लगे हैं आप उतने अंडों का यूज़ कर सकते हैं, कम या ज़्यादा। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे सारे अंडे डाल दिए हैं। अब उसे हम सिम गैस पे पकने देंगे ताकि ये अच्छे से पक जाए और बीच बीच में हम इसके एक एक मिर्च लगा देंगे, जिससे कि हमारे ऑमलेट की गार्निशिंग भी हो जाएगी। और ऊपर से हम थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे।
अब हम गैस की फ्लेम लो करके इसे ढक देंगे थोड़ी देर के लिए। आप चाहें तो इसके नीचे एक तवा भी रख सकते हैं ताकि ये देर तक पके तो नीचे से जले भी नहीं और अच्छे से मंदी गैस पे पक जाए। चलिए हम पाँच से छः मिनट बाद इसे चेक करते हैं हटा के ढक्कन। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारी सफ़ेदी तो अच्छे से पक चुकी है, पीलक भी अच्छी रनी हो चुकी है। तो हम इस पर थोड़ा सा नमक और काली मिर्च सब अंडे पे छिड़क देते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको रनी पीलक चाहिए तो आप ऐसे निकाल सकते हैं। अगर आपको पीलक को थोड़ा और ज़्यादा ही पकाना है एग योक को, तो आप थोड़ी देर इसे और ढक के पका सकते हैं। तो हमारी डिश तो तैयार है, इसे हम डिश आउट कर लेते हैं। देखिए कुछ इस तरह से कट लगाना है और ऊपर से लेके नीचे तक हमें इस तरह से उठाना है कि ऊपर से लेके नीचे तक के जो सारे आलू वगैरह हैं सब साथ एक साथ आए निकल के। देखिए इस तरह से। तो देखिए फ्रेंड्स, कितने इजी तरीके से हमारा AFGHANI OMLETTE बनके तैयार हो चुका है। आप इसे रोटी, पूरी, पराठे या फिर ब्रेड किसी भी चीज़ के साथ ट्राई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं चाहती हूँ इसे आप अपने किचन में एक बार बना के ज़रूर ट्राई कीजिए, फैमिली फ्रेंड्स के साथ एंजॉय कीजिए। अगर आपको मेरी बताई हुई रेसिपी ज़रा भी पसंद आती है तो आप इसे LIKE और SHARE ज़रूर कीजिए। और अगर आप मेरे चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो इसे SUBSCRIBE ज़रूर कीजिए ताकि मेरे वीडियो की आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। अपना ख्याल रखिए। बाय।